हरे कृष्णा दोस्तो इस कथा को जो सुनेगा उसे 84 लाख योनियों से मुक्ति मिल जाएगी एक बार की बात है ये सोधा मैया प्रभु स्री किष्ण के उलाहनों से तंग आ गई और छड़ी लेकर स्री किष्ण की और दोड़ी जब प्रभु ने अपनी मैया को क्रोध में देखा तो वह अपना बचाओ करने के लिए भागने लगे भागते भागते स्री किष्ण एक कुमार के पास भोजे कुमार तो अपनी मिट्टी की घड़े बनाने में ब्यास्त था लेकिन जैसे ही कुमार ने किष्ण को देखा वो बहुत प्रसंद हुगा कुमार जानता था इस्री किष्ण साक्षात परमेश्वर है तरबभु ने कुमार से कहा कुमार जी आज मेरी मैया मुझे पर क्रोधित है मैया चड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही है भाग्या मुझे कहीं छुपा लो तब कुमार ने किष्ण को एक बड़े से मटके के नीचे छिपा दिया कुछी छड़ों में मैया चड़ा भी वहां आ गई कुमार से पुछने लगी क्यों रे कुमार तूने मेरे कनहिया को कहीं देखा है क्या कुमार ने कह दिया नहीं मैया मैने कनहिया को नहीं देखा श्रीकिष्ण ये सब बाते बड़े से घड़े के नीचे छुप कर सुन रहे थे मैया तो वहाँ से चली गई अब प्रभु स्रीकिष्ण कुमार से कहते हैं कुमार जी यदि मैया चली गई हो तो मुझे इस घड़े से बाहर निकालो कुमार बोला ऐसे नहीं प्रभु जी पहले मुझे 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो भगवान मुश्कुराये और कहा ठीक है मैं तुम्हे 84 लाख योनियों से मुक्त करने का वचन देता हूँ अब तो मुझे बाहर निकाल दो कुमार काने लगा मुझे अकेले नहीं प्रभुजी मेरे परिवार के सभी लोगों को भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त कराने का वचन दोगे तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकालूँगा प्रभुजी काते हैं चलो ठीक है उनको भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त होने का मैं वचन देता हूँ अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो अब कुमार काता है बस प्रभुजी एक विंती और है उसे भी पूरा करने का वचन दे दो तो मैं आपको अपने दे क्या काना चाहते हो कुमार काने लगा प्रभु जी जिस घड़े के नीचे आप छुपे हो उसकी मिट्टी मेरे बैलो के उपर लात के लाई गई है मेरे इन बैलो को भी 84 लाख बंधन से मुक्त करने का वचन दो भगवान ने कुमार के प्रेम पर प्रसंद होकर उन बैल से भी पूरा कर दीजिए और वो यह है कि जो भी प्राणी हम दोनों के बीच के इस सवात को सुनेगा उसे भी आप 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करोगे बस यह वचन दे दो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकाल दूंगा कुमार की प्रेम भरी बातों को सुनकर प चरणामित प्रिया अपनी पूरी जोपड़ी में चरणामित का छिरकाव किया और प्रभुज की गले लगकर इतना रोए कि पभु में ही बिलीन हो गए जरा सोच कर देखिये जो बाल स्री किष्ण साथ कोस लंबे चोड़े गोवर्धन परवत अपनी कुनी उंगली पर होगा प्रभु स्री किष्ण मिल नहीं सकते जय स्री किष्ण राधे राधे